Hello everyone, हमारे सामने अदानी का चार्ट लगा हुआ है। तो अदानी की वजह से हम देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा गिरावट मार्केट में देखने मिली है। तो यहाँ पे हम देखें, आज का जो हम कैंडल देखेंगे तो यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा वीक कैंडल हमें देखने मिली है। तो ये क्या रिवर्सल का साइन है या ट्रैप है, इसे हम समझने की कोशिश करेंगे। हम आ जाते हैं वीकली टाइम फ्रेम पे। तो यहाँ हम देखेंगे कि ये देखिए एक काफ़ी बड़ी रेड कैंडल देखने मिली है और यहाँ पर एक विक्ड देखने मिल रहा है हमें। तो यहाँ पर जो है मैं एक, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे हमें एक बाउंस बैक होने की संभावना है। यहाँ पे एक बाउंस बैक आएगा और यहाँ पे लोग ऐसा समझेंगे कि यहाँ अब जो है हमें पोजीशन बना लेना चाहिए, काफ़ी सस्ते दाम में मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से मैं कहूँगा कि यहाँ अभी हमें वेट करना चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसा होगा यहाँ पे जो है अडानी जो है यहाँ पे ऐसा एक बाउंस आएगा, यहाँ पे ऐसा बाउंस हमें देखने मिलेगा। बाउंस देखने के बाद ये कंसोलिडेशन फेज़ में ऐसे चला जाएगा। तो मैं तो कहूँगा कि यहाँ पे अभी पोजीशन बनाने से आपको इंतज़ार करना चाहिए, आप वेट करें अदानी में अभी पोजीशन बनाने से। और अदानी की वजह से हम देखेंगे कि यहाँ हमें Nifty, bank Nifty में भी हमें काफ़ी ज़्यादा करेक्शन देखने को मिला है। तो निफ्टी की हम बात करें तो निफ्टी में हम देख सकते हैं कि यहाँ पे एक जो गैप खाली था वो गैप फिल हो चुका है। ये जो गैप है ये फिल हो चुका है। मैंने पहले भी इस गैप के बारे में बात किया था अपने वीडियो में। यहाँ पे जो गैप है वो फिल हो चुका है। यहाँ पे अदानी की वजह से जो करेक्शन आया यहाँ पे मार्केट में, अब इससे ज़्यादा क्या ही करेक्ट हो सकता है स्टॉक, तो यहाँ हम समझेंगे। यहाँ पे मैं एक बॉक्स बना देता हूँ। तो ये जो हमारा लेवल है सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टी का और नीचे के साइड में सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड फिफ्टी का। तो ये हम हमारे लिए जो ये लेवल है ये हमारे वीकली बेसिस पे है। अगर इस कैन इस बॉक्स का जो ब्रेकआउट होता है ऊपर साइड, मैं एक मिनट मार्क कर देता हूँ। ऊपर साइड अगर ऐसे ब्रेकआउट होता है, डे कोई दिन का कैंडल यहाँ पे बनता है, डे डेली बेसिस पे एक कैंडल इस लेवल को यहाँ पे ब्रेकआउट करती है, तो यहाँ पे हम बाई के साइड जाएंगे। यहाँ पे समझ जाएंगे कि अब जो है मार्केट वो बुलिश हो चुका है और इसे हम समझेंगे, ये कंसोलिडेशन फेज में ही समझेंगे। और यहाँ पे जो है हमारा ये जो है ये एक बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकता है सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टी और नीचे के side seventeen thousand, seventeen thousand three hundred fifty. अगर यहाँ पे कोई डेली बेसिस पे कैंडल क्लोज करती है तो यहाँ से मार्केट नेगेटिव हो सकता है, नहीं तो ये जो है हमारा काफ़ी अच्छा सपोर्ट बन सकता है वीकली बेसिस पे। और bank nifty की हम बात करें तो bank Nifty जो है, bank nifty में मैं भी एक बॉक्स बना देता हूँ तो अच्छा समझ पाएंगे हम लोग। जो हमारा लेवल है 41,550 का लेवल और नीचे के साइड 39,700, 39,700 का जो लेवल है, हाँ 39,700 का लेवल है। ये जो है हमारा काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस का काम कर सकता है और ये 39,750 जो है ये हमारा काफ़ी अच्छा सपोर्ट का काम कर सकता है। अगर यहाँ पे कोई कैंडल इसको ब्रेक करती है, डेली कैंडल इसको एक ब्रेक करती है, एक दिन की कैंडल या फिर नीचे साइड ब्रेक करती है, तो उसके हिसाब से हम समझेंगे कि मार्केट में नेगेटिव यहाँ पे जो है वो नेगेटिव साइड की ट्रेड ट्रेड ले सकते हैं और यहाँ से हम पॉजिटिव साइड का ट्रेड ले सकते हैं वीकली बेसिस पे ये है। और इंट्राडे के लिए हम अपने आगे आने वाले वीडियो में इंट्राडे पे हम बात करेंगे क्या लेवल्स हो सकते हैं।